हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको dahlia के पौधे दिखा रही हूँ। Dahlia एक परमानेंट flowering plant है और ये कई वैरायटी dahlia की होती है। इसमें देसी और हाइब्रिड दोनों ही वैरायटियाँ होती हैं और इसमें सिंगल पैटर्न और डबल पैटर्न में भी फ्लावर Plant होते हैं और कुछ फ्लावर Plant का साइज़ काफ़ी बड़ा, फ्लावर का काफ़ी बड़ा होता है और कुछ फूल छोटे होते हैं। तो ये बहुत ही कलर वैरायटी में भी ये plant मिलते हैं और काफ़ी लंबे समय तक इनके फ्लावर बंच में बने रहते हैं। करीब डेढ़ से दो महीने तक ये plant में बने रहने के कारण ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देते हैं। जैसे ही फ्लावर सूखने लगें, आप इनको कट करते रहें तो वहाँ से नई ब्रांच निकलेगी और आपका plant धीरे-धीरे घना हो जाएगा। ये बहुत ही आसानी से cutting से लगने वाला पौधा है। इसे आप तीन प्रकार से लगा सकते हैं। एक तो ये बीज बनाता है, जब ये फूल सूख जाते हैं तो आप इनकी पत्तियाँ ये जो गिर जाती हैं उसके बाद पीछे जो ये बचती है कली सी, तो इसमें ही बीज डेवलप होते हैं। आप बीज इनके बना सकते हैं और ये cutting से बहुत आसानी से लग जाता है। उसके साथ ही ये जब मैच्योर हो जाता है, पौधा पुराना हो जाता है, तो ये बल्ब बनाने लगता है। तो बल्ब को भी आप स्टोर करके अगले सीज़न के लिए आप ये पौधे बना सकते हैं। इसकी cutting अगर आप अभी फरवरी में भी इसकी cutting लगाएं तो बहुत आसानी से इस समय cutting लग जाती है और एक ही plant से आप इसके कई plant बना सकते हैं। ये मई जून तक लंबे समय तक फ्लावरिंग करता रहता है। तो अगर आपने इसकी cutting नहीं लगाई है तो इस समय आप इसकी cutting लगा लें। आज मैं आपको dahlia की cutting लगाते हुए दिखाऊंगी कि dahlia को cutting से लगाना कितना आसान है और बहुत ही आसानी से आप इसकी cutting लगा सकते हैं और लंबे समय तक फ्लावरिंग ले सकते हैं। Dahlia का पौधा जब हम नर्सरी से लेने जाते हैं तो ये फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ में ये पौधा मिलता है और इस समय तो ये फ्लावरिंग करता हुआ आपको मिल जाएगा। तो मनचाहा कलर आप ला सकते हैं। अगर आपने पहले पौधे खरीदे हैं तो उसमें कलर का पता नहीं चलता है और ये फ्लावरिंग करते समय आप लेंगे तो इस समय आप कलर ले सकते हैं। कई कलर वैरायटी में ये plant मिलते हैं और मेरे पास इसकी काफ़ी कलर हैं। ये देखिए, ये मैंने इस साल पौधे लगाए थे और ये मेरे फ्लावरिंग के लिए तैयार हो गए। ये पौधे मैंने अक्टूबर में लगाए थे cutting से और मेरे इतने अच्छे पौधे तैयार हो गए हैं। और इस समय जो मैं cutting लगा रही हूँ वो मेरे अब मई जून तक फ्लावरिंग करेंगे और इस समय भी काफ़ी मजबूत हो गए हैं पौधे। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने कितने पौधे तैयार कर लिए हैं। और ये देखिए, मैंने जो ये पौधे तैयार किए थे अक्टूबर में और इस समय फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो मेरे पास जो पिछले साल के पौधे थे उन्हीं से मैं कट करके पौधे बनाते रहती हूँ और इनके, इनको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और जैसे ही ये पौधे गर्मियों में ये सूखने लगेंगे तो ये बल्ब बनाएँगे तो बल्ब स्टोर कर लें और स्टोर से ही फिर बल्ब से ही आप अगले सीज़न के लिए प्लांट बना सकते हैं। तो ये हमेशा ही बने रहते हैं क्योंकि ये मई जून तक फ्लावरिंग करेंगे, जुलाई अगस्त अगस्त से फिर इसमें नई नई ब्रांचें निकलने लगती है। अगर आपने बल्ब नहीं निकाले हैं तो वो नई ब्रांच निकालने लगता है और उसे कट करके आप प्लांट बना सकते हैं। देखिए इतने सारे मैंने कटिंग लगाई थी और इस समय ये फ्लावरिंग करने के लिए तैयार है और मेरे वहाँ फ्लावरिंग शुरू हो गई है नए पौधों में। ये देखिए, और कई कलर वैरायटी के मेरे पास प्लांट हैं। तो आज अगर आप कटिंग लगाना चाहें तो आज भी कटिंग इसकी लग सकती है और अगले सीज़न के लिए आप प्लांट बनाकर रख सकते हैं, जिससे कि अगले सीज़न में आपको प्लांट लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। समय समय पर आप इसकी गुड़ाई करते रहें। इसको गोबर, सड़ी गोबर की खाद, इसको जितना गुड़ाई करके देंगे आप उतनी अच्छी फ्लावरिंग करेगा और ये पौधा बहुत लंबे समय तक फ्लावरिंग करता रहता है। इसके फूल सूख जाने के बाद आप कट कर दें, वहाँ से नई ब्रांच निकल के आएगी और ये काफ़ी फिर घना हो जाएगा और बहुत सुंदर दिखाई देता है। ये सारी कटिंगें मैंने लगाई हुई है। इसको एक सहारे की ज़रूरत होती है क्योंकि इसकी जो टहनियाँ होती हैं बड़ी लचकदार होती हैं और थोड़ा सा ही हाथ लगते ही टूटने का डर रहता है, तो इसको एक सपोर्ट दें और इसे सपोर्ट के सहारे खड़ा करें तो ये इधर उधर नहीं भागता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो आज मैं इसकी कटिंग लगाते हुए आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने कटिंग से कितने पौधे बना लिए हैं। देखिए मेरे वहाँ कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं ये और इस समय फ्लावरिंग हो रही है कटिंग में और आज मैं फिर से कटिंग बना रही हूँ। देखिए ये है, मैंने नॉर्मल मिट्टी मिट्टी ले ली है और ये जो पौधे मैंने अभी आपको दिखाए थे इन्हीं में से इनकी जो ये ब्रांचें होती हैं टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं और इधर उधर फैल जैसी जाती हैं तो देखने में पौधा अच्छा नहीं दिखाई देता है। तो साइड की जितनी ब्रांचें थी टेढ़ी मेढ़ी सी मैंने उनको निकाल लिया है और मैंने इनको कट कर लिया है, छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब मैं ले ली हूँ ये रूटिंग हार्मोन और रूटिंग हार्मोन में मैं एक एक स्टेम को डिप करके इसमें डालते जाऊंगी और काफ़ी पौधे मेरे बन जाएंगे, करीब 20 से 25 पौधे मेरे तैयार हो जाएंगे। देखिए मैंने इस ढंग से ले लिया, पत्तियां नहीं काटी है मैंने इसकी, पत्तियां भी इसी में रहने दी हैं, ना ही पत्ती ख़राब होंगी इनकी और ये ऐसे ही ये जड़ें निकालने लगेगा और इसे मैं काफ़ी दिनों तक इसी में प्लांट पे बने रहने दूंगी और जब नई नई इसमें पत्तियां आने लगेंगी तब हम इसे रिपोर्ट के लिए निकालेंगे। तो ये देखिए इस ढंग से आप लगा लें। अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन नहीं है तो आप एलोवेरा जेल की हेल्प से लगा सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप ऐसे ही नॉर्मल मिट्टी में लगा दें तो ये आसानी से लग जाती है और एक ही प्लांट से आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। तो मैंने इतने सारे पौधे बना लिए हैं और मेरे सारे के सारे पौधे तैयार हो गए हैं। इसमें 100% रिजल्ट रहता है। कोई इक्का दुक्का टहनी आपकी टूट ख़राब हो सकती है, नहीं तो ये सारे के सारे तैयार हो जाते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। जब मन चाहा तो आप इसकी कटिंग तैयार कर सकते हैं और अगले सीज़न के लिए आप प्लांट बनाकर रख सकते हैं। परंतु जो ये पौधा मैं लगा रही हूँ, ये फ्लावरिंग इसी साल ही ये फ्लावरिंग करेगा और इस साल ही हम इससे फ्लावर ले सकेंगे और अगले सीज़न के लिए भी हमारे पास पौधे तैयार हो जाएंगे। तो इस समय इस ढंग से आप इसकी कटिंग लगाएं और इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। इस ढंग से अगर आप कटिंग लगाएंगे, इस समय कटिंग लगाएंगे तो 100% इसका रिजल्ट रहता है। और मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे कितने सारे पौधे तैयार हो गए। ये देखिए, जितनी भी मैंने कटिंग लगाई थी सब के सब तैयार हो गई हैं। और ये मैं आपको दिखाती हूँ और आ, मैंने कितने ज़्यादा पौधे बनाए हुए हैं और इसे मैं अगले सीज़न के लिए तैयार कर रही हूँ। और अगले सीज़न के लिए भी मेरे पास कई कलर वैरायटियाँ हो जाएंगी। देखिए, ये जो मैंने अभी लगाया है और इतनी बड़ी बड़ी स्टेम थी मेरे पास, वो सब लगा दी है तो सब के सब तैयार हो गई हैं। देखिए, इतने पौधे मेरे बन गए हैं, सारे पौधे तैयार हो गए हैं। देखिए, एक ही पॉट में चार चार पाँच पाँच मैंने कटिंग लगाई थी और सारी की सारी कटिंग मेरी तैयार हो गई हैं और इसमें नई नई इसमें पत्तियां भी आने लगी हैं। ये देखिए, करीब 25 पौधे मेरे तैयार हो गए हैं। देखिए, इसमें 5 कटिंग है और 5 के 5 मेरी बिल्कुल तैयार हो गई है। देखिए कितने ज़्यादा पौधे बनकर तैयार हो गए हैं, वो भी फ्री में। इस ढंग से आप अभी भी इसकी कटिंग लगा लें और इसकी मोटी स्टेम भी लेंगे तो तब भी लग जाती है। देखिए, ये बिल्कुल पौधा कितना तैयार हो गया है और इसमें देखिए नई नई कलियां आने लगी है। और ये देखिए, ये कटी हुई स्टेम थी, उसमें भी देखिए नई ब्रांच आने लगी है। और इस ढंग से काफ़ी प्लांट आप बना सकते हैं और इतने सारे पौधे हमारे फ्री में तैयार हो जाएंगे। और कई कलर वैरायटी आप अगर आपके पास नहीं है तो कहीं से भी आप कटिंग लेके इसकी कलर वैरायटियाँ आप इकट्ठा कर सकते हैं और आपके पास कई पौधे इसके हो जाएंगे, हर वैरायटी के आपके कलर के पौधे हो जाएंगे। तो देखने में गार्डन बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। इतने सारे मेरे पौधे बनकर तैयार हो गए हैं और वो भी फ्री में, और थोड़ी सी मेहनत के बाद ये बन जाते हैं। अगर मैं इसको cutting नहीं लगाती तो ये जो टेढ़ी मेढ़ी टूटी हुई टहनियाँ थी इसकी, वो मुझे फेंकनी ही पड़ती और मेरी बेकार ही जाती। तो मैंने इसे लगा लिया तो इतने सारे पौधे भी बन गए और मेरा पौधा साफ़ सुथरा भी हो गया और देखने में भी अच्छा लगता है। ये इधर उधर टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं इसकी स्टेम, तो उनको आप कट करके लगाते रहें। देखिए ये भी मैंने cutting से लगाए थे और ये पौधे मैंने अक्टूबर में लगाए थे और सारे के सारे तैयार होके देखिए मैंने सपोर्ट के लिए इसमें एक एक लकड़ी लगाई हुई है। ये ढंग से लगानी पड़ती है तो ये इधर उधर नहीं फैलते हैं। देखिए और सब के सब फ्लावरिंग के लिए तैयार हो गए हैं और इस समय फ्लावरिंग कर रहे हैं। और इससे पहले भी मैंने जो आपको dahlia के पौधे दिखाए थे वो मेरे पिछले साल के थे, वो हमेशा ही फ्लावरिंग करते रहते हैं और मैं गमला चेंज नहीं करती हूँ, उसी में बल्ब रहते हैं और उसी में फिर ग्रो हो जाते हैं। तो मैं हमेशा ही इनको लगाते रहती हूँ। ये कई कलर हैं मेरे पास, ये देखिए ये भी मेरा cutting से तैयार हुआ था तो अब फ्लावरिंग के लिए तैयार हो रहा है। और ये छोटे छोटे से पौधे हैं, अभी तैयार हो रहे हैं, कुछ कुछ में फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो इस ढंग से मैं लगाते रहती हूँ तो हर समय इसमें फ्लावर आते ही रहते हैं, कुछ पुराने हैं और कुछ नए पौधे हैं। तो आप भी इस ढंग से cutting लगाकर काफ़ी पौधे बना सकते हैं। देखिए कितना सुंदर कलर दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा। देखिए ताकि मैं आप लोगों को अपने ऐसे ही यूनिक पौधे दिखा सकूं। और cutting से बहुत आसानी से ये लग जाते हैं। Thank you.